Is video में आप जानेंगे किस तरह से किसी भी चीज़ का प्रचार कैसेट किस तरह से अपने मोबाइल फ़ोन के मदद से बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस video में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से किसी भी चीज़ का प्रचार कैसेट आप बड़े ही आसानी से स्टूडियो क्वालिटी, जिस तरह से स्टूडियो में वॉइस को एडिटिंग किया जाता है उस तरह से यानी कि वॉइस आप बना सकते हैं, इको, रिवर्ब और जो दोस्तों कंप्रेसर लगा के ऑटो ट्यून के साथ। मैं इस video में सारा चीज़ क्लियर करने वाला हूं और आपको सिखाने वाला हूं, तो video में लास्ट तक जरूर बने रहेगा दोस्तों। video अगर आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें video को, और दोस्तों हमारे चैनल को जरूर Subscribe कर लें। नमस्कार, मेरा नाम है bhupendra, आप देख रहे हैं gyandeeptechnical. दोस्तों ये जानने के लिए और सीखने के लिए ज़रूर हमारे चैनल को Subscribe कर लें और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें। आप बोलते हैं कि हमारे पास सर सब्सक्राइबर, हम तो Subscribe कर देते हैं लेकिन हमारे पास नोटिफिकेशन नहीं आता। उसका रीज़न ये है दोस्तों कि आप Subscribe तो ज़रूर कर रहे हैं लेकिन ऑल नोटिफिकेशन बगल में बेल आइकन आता है दोस्तों, उसको दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन नहीं करते हैं। उसको ऑल अगर कर देंगे तो जो भी हमारे चैनल पर video अपलोड होगा किसी भी चीज़ के रिलेटेड, उसका नोटिफिकेशन जैसे मैं डालूंगा अपने चैनल पे, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास चला जाएगा। तो video में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। आज मैं सिखाऊंगा अपने मोबाइल से, अपने मोबाइल के मदद से किस तरह से स्टूडियो क्वालिटी में अपना किसी भी चीज़ का प्रचार कैसेट बना सकते हैं बहुत ही आसान से। दोस्तों हमारे पास जो मैं रिकॉर्ड करने वाला हूं, हमारे पास ये सिंपल सा हेडफोन है दोस्तों। ये हेडफोन के मदद से मैं किस तरह से वॉइस को रिकॉर्ड करूंगा, तो video में लास्ट तक बने रहिएगा। दोस्तों ये वॉइस को बढ़िया से यानी कि क्लियर लाने के लिए आपके पास या तो दामी हेडफोन होना चाहिए या तो आपके पास दामी माइक होना चाहिए। तो और किस तरह से उसको एम पी थ्री में कन्वर्टर करना है बहुत ही सुंदर सा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको पूरा मिक्सिंग वगैरह करके भी बताऊंगा, video में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। video लंबा हो जाएगा लेकिन video को लास्ट तक देखेंगे तभी आप यानी कि जो है दोस्तों सीख पाइएगा किस तरह से मिक्सिंग करना है, किस तरह से किसी भी चीज़ का यानी कि जो प्रचार कैसेट मैंने जिस तरह से बताया किस तरह से उसको पहले प्रचार कैसेट बनाने के लिए दोस्तों किसी भी चीज़ का जैसे आप प्रचार बना रहे हैं उसका पहले जो है जिस तरह से गाना को लिखा जाता है कॉपी पे, उस तरह से अपना कॉपी पे उसको जो है टाइटल है दोस्तों पूरा चीज़ भी लिख लेंगे। और दोस्तों उसको स्टाइल में बोलना है किस तरह से, तो जिस भी जैसे आप कपड़े का प्रचार बना रहे हैं तो कपड़े का उसका स्टाइल लिख लेंगे, कपड़े वाले का नाम जैसे है तो उसमें नाम वगैरह बैठा लेंगे, किसका कितना कितना रेट है पूरा चीज़ आप जो है एक जिस तरह से गाना लिखा जाता है कॉपी में उस तरह से आप जो है उसको लिख लेंगे कॉपी में, और उसी को जो दोस्तों बना के उसमें बोलना है और उसमें गाना किस तरह से मिक्सिंग किया जाता है वो भी मैं बताऊंगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं, video में लास्ट तक ज़रूर बनिए रहेगा दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों, किसी भी चीज़ का प्रचार कैसेट बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। जी हाँ दोस्तों, एप्लीकेशन का नाम है एन ट्रैक। एन ट्रैक, जी हाँ दोस्तों, उसी से मैं ऑडियो रिकॉर्ड करूँगा, वॉइस रिकॉर्ड करूँगा। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए प्ले स्टोर अपना ओपन कर लेंगे। उस ऐप्स को डाउनलोड करने के लिए अपना प्ले स्टोर को ओपन कर लेंगे। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद दोस्तों, प्ले स्टोर में सर्च बार में आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है, इंटरनेट को ऑन कर लेना है दोस्तों, और यहाँ सर्च में आपको टाइप करना है एन ट्रैक स्टूडियो। जी हाँ दोस्तों, एन ट्रैक स्टूडियो में मैं आज आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, आपको किसी भी चीज़ का प्रचार कैसेट बनवाना हो तो आप यानी कि हमारे video के नीचे कमेंट कर सकते हैं, जो कि मैं आपको प्रचार कैसेट बना के प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए दोस्तों, मैंने एन ट्रैक यहाँ स्टूडियो DAW open यहाँ पे कर लेता हूँ। मैं इंस्टॉल करके रखा हूँ, आप इंस्टॉल कर लेना है। तो video को स्टेप बाय स्टेप ध्यान से देखेंगे तभी यानी कि आप जो है सीख पाइएगा दोस्तों। तो video में लास्ट तक बने रहिएगा दोस्तों, तभी आप सीख पाइएंगे। video को ज़रूर लाइक कर दें, video बनाने में बहुत मेहनत लगता है दोस्तों, और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। तो चलिए, जिस तरह से मैंने पहले आपको बताया हूँ, किसी भी चीज़ का प्रचार कैसेट बनवाने के लिए सबसे पहले जो दोस्तों बनाने के लिए जिस तरह से गाना को, सॉन्ग को लिखा जाता है, उसी तरह से आपको कॉपी पे पहले लिख लेना है, जो भी विज्ञापन आप देना चाहते हैं ऑडियो में। तो दोस्तों वो आपको लिख लेना है कॉपी में। मैंने कॉपी में लिख के रखा हूँ और यहाँ पे ऑडियो रिकॉर्ड करके भी रखा हूँ, ताकि video मेरा लंबा नहीं हो सके। तो दोस्तों, video अगर लंबा हो जाए तो video को ज़रूर लास्ट तक ध्यान से देखेंगे, तभी यानी कि जो है आप स्टेप बाय स्टेप इसका इफेक्ट किस तरह से मैंने लगाया हूँ, वॉइस में किस तरह से ऑडियो रिकॉर्ड करना है, पूरा चीज़ मिक्सिंग वगैरह मैं आपको सारा चीज़ इसमें सिखाऊंगा। तो video में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। तो दोस्तों इसको चलिए मैं चला के आपको दिखा देता हूँ, तब आपको बताता हूँ किस तरह से इसमें ऑडियो रिकॉर्ड करना है, इफेक्ट लगाना है। तो मैं विज्ञापन यानी कि लिख के रखा था और ये प्रचार बनाया हूँ मैं। अब इसको मिक्सिंग में करूँगा तो पहले आपको सिखा दूंगा पूरा चीज़। तो इसको प्ले बटन पे क्लिक करके मैं आपको चला के ज़रा सा आपको बता देता हूँ, यहाँ प्ले वाले बटन पे।
आ गया आ गया आ गया, तो लीजिए आ गया आपके चौक चौराहे पर अजय भाई के प्रचार गाड़ी।
तो दोस्तों इस तरह से मैंने ऑडियो को रिकॉर्ड किया हूँ। तो इससे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले एन ट्रैक को ओपन आप करेंगे दोस्तों। तो यहाँ पे आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके ऐड ऑडियो ट्रैक क्लिक कर लेना है। ऐड ऑडियो पे क्लिक कर लेंगे, जिस तरह से अपना नीचे यहाँ पे जो दिख रहा है इसको माइक वाले हेलो हेलो चेक हेलो, तो इस तरह से यानी कि यहाँ पे आ जाएगा। और इसको ऑडियो रिकॉर्ड करने के लिए सबसे पहले जो है रेड वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे रेड वाले बटन पे इस तरह से इस तरह से क्लिक जैसे करेंगे तो यहाँ पे आपको नीचे जो दिखाई दे रहा है यहाँ पे ऑडियो फाइल रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा।
बम्पर सेल बम्पर धमाका इस प्रचार गाड़ी पर।
तो यहाँ पे इस तरह से ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है। तो इस तरह से ऑडियो रिकॉर्ड होके यहाँ पे आ गया मेरा। अब इसमें जो क्या करना है, इफेक्ट लगाना है। तो इफेक्ट लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, यहाँ पे कोने वाले आइकन पे आपको थ्री डॉट मिक्सचर वाला दिख रहा है, इस मिक्सचर पे आपको क्लिक कर देना है।
मिक्सचर पे जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरह से इसका आइकन आ जाएगा। यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे किस तरह से स्टेप बाय स्टेप मैंने लगाया हूँ, इसी पे पूरा आपको ध्यान देना है। अगर आप मिस्टेक करेंगे दोस्तों तो आप इफेक्ट नहीं लगा पाएंगे और क्वालिटी भी नहीं होगा। दोस्तों इसमें सबसे बड़ा रीज़न है कि आपके पास दामी हेडफोन होना ज़रूरी है या तो दामी माइक होना ज़रूरी है। इसमें मैंने सैंपल हेडफोन से वॉइस को रिकॉर्ड किया आपको बताने के लिए सिर्फ। इसमें जितना ही दामी हेडफोन से आप रिकॉर्ड करेंगे या तो दोस्तों माइक से रिकॉर्ड करेंगे, आपका वॉइस उतना ही क्लियर आएगा और बढ़िया इफेक्ट लगाने में भी मज़ा आएगा। तो यहाँ पे जो है इक्यू यहाँ पे आप देख लें माइनस फाइव डिग्री इसको यहाँ पे मैंने रखा हूँ इसका वॉइस। और इक्यू पे जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देख लेंगे इसका इस तरह से मैंने इक्वलाइज़र इसको सेलेक्ट किया हूँ। इसको इस तरह से इतना नीचा कर देना है और यहाँ पे इसको जो है इस तरह से इसको ऊपर उठा लेना है। यहाँ पे इसको सेलेक्ट इस तरह से कर देंगे। इसको इस तरह से जैसे इस तरह से आप नक्शा में रहेगा दोस्तों, इसको इस तरह इतना उठाना है अपने वॉइस के हिसाब से। यहाँ पे इसको बजा के देखते रहना है।
बम्पर सेल बम्पर धमाका इस प्रचार गाड़ी पर आपको मिल रहा है बच्चा के स्वेटर मात्र अस्सी रुपए में।
तो दोस्तों इस तरह से इफेक्ट को सेलेक्ट कर लेना है। ये मेरा पहला इफेक्ट हुआ। दूसरे नंबर मिक्सचर पे फिर क्लिक करेंगे। यहाँ पे फिर आपको जो नीचे दिख रहा है यहाँ पे सेलेक्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसमें मैंने चार इफेक्ट को लगाया हूँ। फर्स्ट नंबर रिवर्ब लगाया हूँ, कंप्रेसर, इको और पिच शिफ्ट यहाँ पे लगाया हूँ। तो सबसे पहले रिवर्ब पे जान लेंगे। रिवर्ब को लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, यहाँ पे आप ध्यान से देख लेंगे। रिवर्ब को लगाने के लिए आपको माइनस बी माइनस बीस पॉइंट वन यहाँ जो एक डी वी लिखा है, इसको इस तरह से इसको रहना, मिक्सचर को आप बढ़ाएंगे घटाएंगे इस तरह से, तो इसको इस तरह से रख लेना है। यहाँ पे रखने के बाद कंप्रेसर में जाएंगे। कंप्रेसर को लगाने के लिए इस तरह से पले वाले यहाँ पे जो प्लस वाले आइकन है दोस्तों, इसमें पूरा चीज़ इसमें लगा हुआ है। जो भी इसमें लगाना चाहते हैं आप लगाएंगे अपने हिसाब से। तो मैंने आपको जो है लगाने के लिए बताऊंगा कि इस यही इफेक्ट चार को आप लगाएंगे ताकि वॉइस क्लियर बढ़िया से हो। तो रिवर्ब का मतलब है दोस्तों कि गूंज इसमें लगाता है ऑडियो में, और कंप्रेसर का मतलब है यहाँ पे आप देख लेंगे तीन पॉइंट सात पॉइंट, यानी कि इसको इस तरह से आप बढ़ाएंगे घटाएंगे तो इसको इस तरह से सेलेक्ट करना, बाकी किसी को छेड़ना नहीं है, नहीं तो ऑडियो ख़राब हो जाएगा। उसके बाद इको को सेलेक्ट करना है इस तरह से, और यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना दोस्तों माइनस दस, यहाँ जो आपको दिखाई दे रहा है।
और यही नहीं बड़ों का भी स्वेटर टोपी वाला मात्र एक सौ एक सौ साठ रुपए में।
तो दोस्तों इस तरह से आप लगाएंगे माइनस दस से यानी कि पॉइंट जीरो डी बी इसको लगाना है। बाकी पिच में आप सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ पे एक सौ पॉइंट दो प्रतिशत इसको रखना है। तो चार इफेक्ट लगाने के बाद दोस्तों आपको इस तरह से यहाँ पे आ जाएगा। तो दोस्तों इसमें आप सीखेंगे किस तरह से यहाँ तक आ गया। अब इसको एम पी थ्री में कन्वर्टर कर लेना है। तो इसको चला के मैं बता देता हूँ किस तरह से ये ऑडियो बना है।
प्रचार गाड़ी पर आपको मिल रहा है बच्चा के स्वेटर मात्र अस्सी रुपए में, और यही नहीं बड़ों का भी फुल टी शर्ट मात्र एक सौ पचास रुपए में।
तो दोस्तों ये विज्ञापन मैंने लिख के रखा था, इसको लिख के कन्वर्टर करना है। तो इसको क्या करना है, सेव करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ जो आपको दिख रहा है शेयर वाले आइकन पे इसको क्लिक कर देना है। इस तरह से क्लिक करेंगे, यहाँ पे share S M P three पे इसको सेलेक्ट कर देना है। ये जैसे करेंगे तो ये वो आपका ऑडियो फाइल जो है दोस्तों कन्वर्टर हो जाएगा ऑडियो फाइल में। तो ऑडियो फाइल में ये अब आ गया। अब इसको क्या करना पड़ेगा, आप देखे होंगे कि विज्ञापन यानी कि देते समय बीच बीच में जो सॉन्ग बजता है उसको मिक्सिंग किया जाता है। तो मिक्सिंग करने के लिए क्या कर पड़ना पड़ेगा, एक प्ले स्टोर पे फिर जाना है और एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। वो एप्लीकेशन का नाम है दोस्तों यहाँ पे काइन मास्टर। यहाँ पे आप जो है क्या करना पड़ेगा दोस्तों, उसी तरह से फिर सर्च करेंगे, जिस तरह से एन ट्रैक को डाउनलोड किए उस तरह से फिर यहाँ पे आपको काइन मास्टर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे लिखेंगे आप काइन मास्टर। काइन मास्टर जैसे ओपन करेंगे दोस्तों, यहाँ पे मेरे पास जो जितने भी एप्लीकेशन है वो पेड वर्जन है, मेरे पास पेड वर्जन है। यहाँ पे ओपन मेरे में इंस्टॉल है, आप इंस्टॉल यहाँ कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद आपको मिक्सिंग अप करना है। काइन मास्टर को ओपन इस तरह से कर लेना है, जो भी इसमें आप एडिंग मिक्सिंग करना चाहते हैं अपने वॉइस। तो प्रचार कैसेट बनाने के लिए सबसे पहले आप जो देखते हैं कि बीच बीच में गाना चलते रहता है, तो यही यानी कि मैंने आपको दिखाया हूँ। यहाँ पे आप देख लेंगे इस तरह से मैंने बनाया हूँ। तो चलिए आपको मिक्सिंग करने के लिए आप बताता हूँ। वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर जरूर करें, हमारे चैनल को जरूर Subscribe कर लें दोस्तों, ताकि और भी नए नए वीडियो देखने को मिले। और दोस्तों मन में कोई सा यानी सवाल हो तो वीडियो के नीचे आप कमेंट करके ज़रूर हमें बताएं, उसका रिप्लाई मैं देते रहूँगा। तो यहाँ पे चलिए मिक्सिंग मैंने किया हूँ, आपको दिखा देता हूँ चला के।
आ गया आ गया आ गया। तो लीजिए आ गया आपके चौक चौराहे पर अजय भाई के प्रचार गाड़ी।
फाड़ के करे जा दिल काढ़ लिहलो।
बम्पर सेल बम्पर धमाका इस प्रचार गाड़ी पर आपको मिल रहा है बच्चा के स्वेटर मात्र अस्सी रुपए में।
दुनिया हमार तू उजाड़ देहलो।
और यही नहीं बड़ों का भी फुल टी शर्ट
तो दोस्तों इस तरह से यानी कि आप सीखें किस तरह से इसको मिक्सिंग करना है। और इसमें जो पूरा चीज़ यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, इसमें सारा चीज़ मिक्सिंग मैंने किया हूँ। तो दोस्तों अगले वीडियो में मैं बताऊँगा, वीडियो मेरा बहुत लंबा हो चुका है, वीडियो अगले video में पूरा चीज़ आपको फिर काइन मास्टर के बारे में सिखाऊं, किस तरह से ऑडियो फाइल इसमें सेलेक्ट करना है, किस तरह से मिक्सिंग करना है। अगर आपको ये सीखना हो तो video में ज़रूर कमेंट करें, इसका दूसरा भाग मैं बताऊंगा। अगर जो आप video में कमेंट नहीं करेंगे और video को लाइक नहीं करेंगे दोस्तों, और हमारे चैनल को अगर Subscribe नहीं करेंगे तो आप नहीं सीख पाइएगा। ये video मैं यहीं पे समाप्त कर दूंगा, अगला भाग इसका मैं नहीं बनाऊंगा। इसलिए आपको अगर सीखना हो तो video को लाइक ज़रूर करें, हमारे चैनल को Subscribe कर लें और video को नीचे ज़रूर कमेंट आप कर लें, ताकि हमको और भी यानी कि video बनाने में मन लगे और इसका दूसरा भाग लेके मैं आऊँ और आपको सिखाने के लिए हमारे चैनल पे video अपलोड करूँ और आपको सिखाऊँ। तो दोस्तों अगले video में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।